एक बार महर्शी नारत, भगवान चंकर, विश्णू और भ्रम्मा जी से मिलने स्वर्ग लोग को गए परन्तु तीनों में से किसी से भी उनकी भेंट नहीं हो पाई भगवान तो नहीं मिले, लेकिन तीनों के धरम पत्मिया अपने अपने लोग में अवश्य उपस से थी लक्ष्मी जी ने जैसे ही महर्शी नारत को देखा, तो उनका मुख कमल के समान खिल उठा और वे बोली, आईए नारत जी, आप तो बहुत दिनों बाद आएं हैं, कहिए क्या हाल है महर्शी नारत बोले, नारायन, नारायन, अरे आज आप तीनों को एक साथ देखकर, तो मुझे अत्यंत हर्श हो रहा है इस पर पार्वती माता मुस्कुरा कर बोली, हाँ नारत जी, हम आपस में अपने पतिव्रत ध्राम, शील और सदगुनों की ही जर्चा कर रहे थे इस संपूर्ण जगत में हम से बढ़कर पतिव्रत ध्रम का पालन करने वाली कोई इस्त्री नहीं है महर्शी नारत ने अनुभव किया कि तीनों को अपने पतिव्रत धर्म पर बहुत गर्व हो गया था अते उसी घमंड को चूर-चूर करने के लिए नारत जी बोले माता यह बात तो परम सत्य है कि आप तीनों ही एक से एक बढ़कर पतिव्रता और धर्म चारेनी है लेकिन माता क्या बताऊं अभी कुछ दिनों पहले मैं चितरकूट की ओर चला गया था वहां मैं महर्शी अतरी के आश्च्रम पर पहुँचा माता मैं तो महर्शी की पत्नी अनुशुया जी के दर्शन करके कृतार्थ हो गया तीनों लोकों में उनके समान कोई भी पती वरता स्त्री नहीं है लक्ष्मी जी को नारच जी की बात पर बड़ा आश्चर रह हुआ और उन्होंने पूछा नारच क्या वो हमसे भी बढ़कर पती वरता हैं तो नारच जी बोले, माता आप ही नहीं इन तीनों लोकों में कोई भी इस्त्री माता अनुसुया की तुल्ना में किसी भी गिनती में नहीं आती है यहे सुनकर पार्वती माता, लक्षमी माता और सावित्री माता को बड़ी ईशा हुई और वे तीनों व्याकुलता से अपने पतियों की प्रतिक्षा करने लगी अपने अपने स्वामी के आने पर तीनों देवियों ने त्रिदेवों से हट करके उन्हें सती अनुसुया के सतित्व की परिक्षा लेने के लिए आगरह किया ब्रह्मा, विश्णू और महेश महर्शी अत्री के आश्रम पर पहुँचे तीनों देव मुनी वेश में थे उस समय महर्शी अत्री अपने आश्रम में नहीं थे आतिथी के रूप में आए हुए त्री देवों का सती अनुसुया ने स्वागत सत्कार करना चाहा किन्तु तीनों देवों ने उसे एक साथ मना कर दिया सती अनुसुया ने हाथ जोड़कर उनसे विंती करते हुए कहा हे रिशीवर मुझसे ऐसा कौन सा अपराध हो गया जो आप लोग मेरे द्वारा की गई पूजा को ग्रहन नहीं कर रहे हैं ना ही प्रसाद ग्रहन करने के लिए हां कर रहे हैं तो तीनों मुनी बने हुए देवों ने कहा देवी हम आपके यहां का आतिथ्य तभी स्वीकार करेंगे जब आप निवर्स्र होकर हमें बिख्षा देंगी यह सुनकर सती अनुसुया सोच में पड़ गई अब उन्होंने अपने योग तब से ध्यान लगा कर देखा तो सारा रहस्य से उनकी समझ में आ गया वे समझ गई कि यह रिशी नहीं बलकी त्रीदेव है वे बोली ठीक है भगवन जैसा आप कहें मैं वैसा ही करूँगी मैं एक सच्छी पती वरतास्री हूँ फिर माता अनुसुया तीनों को बिठा कर अपने पती अत्री रिशी के पास गई और उनके चरंद होकर जल ले आई और इस जल को उन्होंने तीनों देवों के उपर छड़क दिया जल के प्रभाव से तीनों देवता दूद मुहे बच्चे बन कर बाल क्रीडा करने लगे माता अनुसुया ने उन तीनों को दूद पिलाकर उन्हें चावल भात खिलाया जिससे उन्हें गहरी नींद आ गई और तीनों देव वही पर पालने में सो गए जब तीनों देवता लोट कर बहुत समय तक अपने लोख नहीं पहुँचे तो देव पतनियां चिंतित हुई और उन्होंने देव रिशी नारज जी के पास जाकर इसके बारे में पूछा तब नारज जी बोले देवियों आपके पती तो अत्री रिशी के यहां पर आश्रम के आसपास देखे गए है तीनों देवियां चिंतित भाव से बहुत शीगरता से अत्री रिशी और माता अनुसुया के आश्रम की योड़ बढ़ चली और माता अनुसुया से अपने अपने पतियों के बारे में पूछने लगी तो माता अनुसुया ने पालने में खेलते तीन सुन्दर बालकों की तरफ इशारा करके कहा ये हैं तुम्हारे भरतार इन में से पहचान लो कौन से किसके हैं बहुत प्रियास करने पर भी तीनों देवियां अपने अपने पती को पहचान नहीं पाई तब तीनों ने हाथ जूर कर देवी अनुसुया से प्रार्थना की कि हे माता हमसे बहुत बड़ी भूल हुई आप हमें शमा कर दें और हमारे पतियों को बाल रूप से मूल रूप में लाने की कृपा करें उनकी शमा याचना पर माता अनुसुया ने प्रिदेवों को फिर से योग तपका जल छिड़क कर प्रिदेवों को उनका रूप परदान किया और उसके पश्चात तीनों देव अपने अस्ली रूप में प्रकट हो गए सती अनुसुया की परिक्षा से प्रसंद होकर वे बोले देवी वर्दान मांगो त्रिदेव की बात सुनकर अनुसुया बोली प्रभू मैं आप तीनों को अपनी कोक से जनम देना चाहती हूँ मुझे यही वर्दान चाहिए और किसी वर्दान से मुझे क्या लेना है तब ही से मां सती अनुसुया के नाम से प्रसिद्ध हुई और भगवान दक्तात्रे के रूप में प्रिदेव ने सती अनुसुया के गर्ब से जनम लिया जिनके तीन शीश और चार बुजाए थी और उनमें प्रिदेव की शक्तियां समाहित थी रामायन में भी अनुसुया माता के जीवन के विशय में बताया गया है जिनके अनुसार बनवास काल में जब भगवान राम, सीता और लक्षमन महर्शी अत्री के आश्रम में जाते हैं तो अनुसुया जी ने सीता जी को पति वृत्रम की शिक्षा दी थी जै सतीमा अनुसुया